दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जो आईसीसी अंडर 19 वर्ल्ड कप का जो सेमीफाइनल मुकाबला खेले जाएगा India under 19 versus Australia under 19 के बीच में। और आज के इस वीडियो में एक एक प्लेयर के बारे में फुल स्टार्ट प्लस इन्फो देंगे, मैच प्रेडिक्शन के बारे में बात करेंगे। अब देखो, इन्वेस्टमेंट पर्पल से ये मुकाबला आप सभी के लिए बहुत बेहतरीन है, खास करके जो लोग small league and mini grand league target करेंगे। स्मॉल लीग में करना क्या रहेगा, टेन से फोर वन कॉन्टेस्ट आपको खेलने ताकि आप सब इजीली विन कर पाओ, क्योंकि दोनों ही टीमों की ओर से काफ़ी लो परसेंटेज सिलेक्शन वाले प्लेयर देखने को मिलेंगे, जो कि आपको स्मॉल लीग के साथ साथ ग्रैंड लीग भी विन करा कर देंगे। तो जो भी हमारी लॉजिकली कॉम्बिनेशन होंगी पूरी तरह से आपको फैंटेसी से डिफॉल्ट देखने को मिलेंगे। तो करना कुछ नहीं रहेगा, सिर्फ वीडियो को स्किप बिना स्किप किए एंड तक देखना है। और दोस्तों सबसे पहले अगर आप सब मेरे यूट्यूब चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस कर दीजिएगा, ताकि दोस्तों इससे रिलेटेड अगर हम किसी भी दूसरी वीडियो को जब भी अपलोड करेंगे तो उस वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचेगी। तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। बाकी हम चलते हैं मैच प्रेडिक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। और दोस्तों सबसे सबसे पहले तो आप सब देख रहे हो FANTASY CRIC FAN के TELEGRAM CHANNEL को। गाइस आप सभी भाइयों को हमारे TELEGRAM CHANNEL पर जुड़ना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि यहाँ पे लाइनअप के बाद जो भी हमारी टीम में चेंजेस और फर्दर अपडेट होते हैं, इसकी जो मेरी फाइनल टीम होगी अपडेट आपको TELEGRAM CHANNEL पे मिलेंगे, जहाँ पे ऑलरेडी हमारे फोके सब्सक्राइबर्स जुड़कर बहुत अच्छे विनिंग कर रहे हैं। और देखो जिसको भी फैंटेसी के फील्ड में ज़्यादा प्रॉफिट में रहना है ना, तो हमारे TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन जरूर से कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे जो भी हमारी एक विनिंग टीम होती है, जिस टीम से मेरी खुद की अपनी इन्वेस्टमेंट होती है, वो टीम आपको अपने TELEGRAM CHANNEL पर अपडेट करते हैं। अब नाइट के मुकाबला जो था पीएसएल का, ऑलमोस्ट हमने वहाँ पर बहुत ही बेहतरीन प्रॉफिट निकाले। विजन इलेवन पे इन्वेस्टमेंट था, कहीं ना कहीं जो हमारी इन्वेस्टमेंट होती है वो विजन इलेवन पर ही होती है। डाउनलोड लिंक आपको TELEGRAM CHANNEL पर मिल जाएगा। जब आप यहाँ पर जुड़ोगे ना, तो मैंने यहाँ पर लिंक एंड रेफर कोड दे दिया हूँ, तो ऑलरेडी साइन अप कर लीजिएगा। मैं कर कर खेल रहा हूँ, तो मैं यहाँ पर खेलूँगा तो मुझे प्रॉफिट ही प्रॉफिट मिलेगा। बहुत ही लो कंपटीशन है, तो मैं सजेशन रहेगी जो लोग भी नहीं अभी तक साइन अप किए हैं, डाउनलोड करके इनवाइट कोड आपको एफ सी यूज़ करना है, साइन अप जरूर से कर लीजिएगा। हालांकि जो भी मेरी एक विनिंग टीम होगी, जिस टीम से मेरी खुद की अपनी इन्वेस्टमेंट होती है, वो टीम आपको यहीं पर मिलेंगे। जुड़ने के लिए कुछ नहीं करना रहेगा, बहुत ही आसान तरीका। जो आप मेरी वीडियो देख रहे हो ना, इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन चेक करो, नीचे मैंने आपको लिंक दे दिया हूँ। जैसे ही हमारे लिंक पर क्लिक करोगे आप सभी भाइयों हमारे डायरेक्टली TELEGRAM CHANNEL पर जुड़ जाओगे, जहाँ पे आपको ऑल टाइम एक फ्री टीम और एक विनिंग टीम अपडेट कर दी जाती है। टॉस और बैटिंग ऑर्डर के बाद बहुत सारे कॉम्बिनेशन में चेंजेस होते हैं, जिसकी अपडेट केवल हमारे TELEGRAM CHANNEL पे मिलेंगी, तो ज्वाइन जरूर से कर लीजिएगा। बाकी हम चलते हैं मैच प्रेडिक्शन के बारे में बात कर लेते हैं, और ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक आपको ऑलरेडी दे चुका हूँ, जल्दी से ज्वाइन कर लो। तो सबसे पहले मुकाबला देखो, मैच इन्फो जान लो ताकि आपको इस मुकाबले में विनिंग करने में थोड़ी सी हेल्प हो। हालांकि आईसीसी अंडर 19 वर्ल्ड कप का ये मुकाबला जो होगा सेमीफाइनल खेला जाएगा, जो कि साढ़े शाम को स्टार्ट होगा। अगर हम इनकी वेन्यू की बात करें तो क्वालिटी के ग्राउंड ग्राउंड क्रिकेट ग्राउंड पर ये मुकाबला खेला जाएगा।
बाकी जो इनके एवरेज स्कोर की बात करें तो 240 से आपको 260 के बीच में आपको यहाँ पर स्कोर बनते हुए नजर आएंगे। तो जहाँ तक मुझे, मुझे प्रेडिक्शन उस मुताबिक अगर इंडिया की टीम पहले टॉस जीतकर बैटिंग करती है तो सिचुएशन में थोड़ी सी स्कोर आपको लंबा देखने को मिलेंगे। हालांकि सेमीफाइनल के मैच प्रीव्यू के बारे में बात करते हैं, इससे पहले जो लोग भी हमारे TELEGRAM CHANNEL को नहीं ज्वाइन किए हैं, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया हूँ, जैसे ही क्लिक करोगे डायरेक्टली जुड़ जाओगे। हालांकि अगर आप इनके रिसेंट फॉर्म देखोगे तो इंडिया अंडर 19 की टीम रिसेंट इन्होंने अपने पाँच मुकाबले में एक भी मुकाबले हारे नहीं है और हमें उम्मीद है कि आगे भी इस मुकाबले को इंडिया अंडर 19 की टीम ही विन करे। हालांकि हेड टू हेड मुकाबले देखोगे तो इनके बीच में दो मुकाबले खेले गए थे, जहां पे इंडिया अंडर 19 ने दो बार अपने मुकाबले को ईजिली विन किया था। अब यहाँ पर venue scoring pattern first inning batting करने वाली टीम तिरालीस बार विन किया, बॉल फर्स्ट करने वाली टीम चौंतीस बार विन किया। तो जो भी प्लेयर टीम टॉस जीतेगी वो बैटिंग करने के फैसला करेंगी। थोड़ी सी अगर आप इनकी पिच रिपोर्ट देख लो तो जो इनका पिच रिपोर्ट रहेगा, देखो अगर आप इनकी पिच रिपोर्ट अगर रिसेंट मुकाबले के मैचेस मुकाबले देखें तो यहाँ पर बैटिंग और बॉलिंग दोनों को ही काफ़ी अच्छी हेल्प मिला। हालांकि बैट्समैन थोड़ी सी आपको बेहतरीन परफॉर्मेंस देते हुए नजर आएंगे। तो कहीं ना कहीं जो मुझे पिच दिखी पूरी तरह से बैलेंसड, बॉलिंग को भी हेल्प मिलेंगे, बैट्समैन को भी हेल्प मिलने वाले। हालांकि अगर आप इनके रिसेंट मुकाबले देखोगे तो सबसे पहले हम बात करेंगे इंडिया अंडर 19 की प्रोबेबल लाइनअप और रिसेंट मैचेस की परफॉर्मेंस के बारे में। तो यहाँ पर आप थोड़ी ध्यान से सुनिएगा। तो सबसे पहले अंग्रीश देखने को मिलेंगे जो टीम की ओर से ओपनिंग बैटिंग कराते हैं। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो चौवालीस, उसके बाद इन्होंने एक सौ चौवालीस, सेवेंटी नाइन, पाँच और सत्ताईस का स्कोर किया और रिसेंट मुकाबले में एक ही मैचेस में इनको बॉलिंग करने का मौका मिला जहाँ पे इन्होंने एक विकेट निकाले। तो अब देखो इनकी जो लॉजिकली स्टैट्स के मुताबिक अगर हम बात करेंगे तो इनको आप सब अपने स्मॉली के टीम में एज अ प्लेयर रखेगा। रिसेंट फॉर्म इन्होंने बहुत ही बढ़िया से खेला है। तो ग्रैंड लीग वगैरह में इनको कैप्टन वगैरह रखिएगा। हालांकि मिनी ग्रैंड लीग वगैरह आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो वहाँ पर आप इन्हें कैप्टन वगैरह कर सकते हो। अभी मैं इनको अपने स्मॉल टीम में एज अ प्लेयर रखेंगे। बीच नीचे अगर आप आओगे तो यहाँ पर एच सिंह देखने को मिलेंगे जो रिसेंट मुकाबले में भी शतक जड़े थे। इससे पहले भी इन्होंने बड़ा स्कोर अट्ठासी का स्कोर कर चुके हैं। देखो अभी तक इन्होंने जब भी फर्स्ट इनिंग बैटिंग कराई है वहाँ पर इन्होंने बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस दी है। तो अगर इनकी टीम पहले टॉस जीतकर बैटिंग करती है तो सिचुएशन में रखेंगे। हालांकि अभी मैं इनको ड्रॉप कर रहा हूँ क्योंकि इनसे बेहतर हमारे पास जो मिडिल ऑर्डर बैट्समैन रहेंगे वो आपको काफ़ी स्ट्रॉन्ग देखने को मिलेंगे। तो रिसेंट फॉर्म इनका ठीक ठाक है, जिसको भी अपने स्मॉल लीग में रखना होगा आप सब एज अ प्लेयर इनको लेकर जा सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पर एक एस के रशद नजर आएंगे जो बैटिंग से अभी तक इन्होंने बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस दी है। हर एक मुकाबले में पहले ही मुकाबले छब्बीस, उसके बाद इकतीस, बहत्तर, छब्बीस और लास्ट मुकाबले इन्होंने इकतीस का स्कोर किया। बैटिंग से फॉर्म इनका बहुत ही बेहतरीन है, तो आप सब इनको अपने स्मॉल लीग में एज अ प्लेयर रखिएगा। पर ग्रैंड लीग वगैरह में इनको कैप्टन भी ट्राई करके चाह सकते हो जो कि मिडल ऑर्डर में बैटिंग करते हैं कभी कभार, तो एक बेहतरीन चॉइस रहेंगे। मैं स्मॉल लीग में एज अ प्लेयर रख रहा हूँ, बाकी आप इन्हें ग्रैंड लीग में कैप्टन वगैरह जरूर यूज कीजिएगा। उसके बाद आपको यस नजर आएंगे, एक तो टीम के कैप्टन है, मिडल ऑर्डर में बैटिंग करते हैं। रिसेंट फॉर्म इन्होंने बीस, उसके बाद बयासी, पचास और बावन का स्कोर कर चुके हैं। मिडल ऑर्डर में बैटिंग करते वक्त इन्होंने बहुत ही बेहतरीन पारी खेली है।
तो इनको आप सब अपने स्मॉल लीग में एज अ प्लेयर रखना, खास करके जब इन्होंने दो मुकाबले ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट में खेले गए थे, वहाँ पर इन्होंने और भी बेहतरीन परफॉर्मेंस थी इनकी। तो दोस्तों उसके बाद आपको यहाँ पर सिद्धार्थ यादव देखने को मिलेंगे। जो रिसेंट फॉर्म की बात करूँ तो मिडल ऑर्डर बैटिंग कराई अभी तक हाईएस्ट पच्चीस का स्कोर किए हैं। रिसेंट मुकाबले में इन्होंने अभी तक जितने भी मुकाबले बैटिंग किए, किसी किसी मैचेस में इनको बैटिंग करने को मौका भी नहीं मिला था। तो मेरा सजेशन रहा कि आप सब इनको ग्रैंड लीग वगैरह में रखो, वैसे भी स्मॉल लीग में रखने से कोई फ़ायदा होगा नहीं, क्योंकि बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे और रिसेंट मुकाबले में कुछ खास बड़ा स्कोर करने को इनको मौका मिला नहीं है। तो मैं इनको ड्रॉप करके ही जाएंगे। हालांकि ग्रैंड लीग की टीम में किसी टीम में रखेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर बाबा देखने को मिलेंगे। बैटिंग से फॉर्म की बात करें तो हाईएस्ट बासठ स्कोर किए हैं। उसके बाद बयालीस और तेरह का स्कोर करके आ रहे, किसी मैचेस में इन्होंने चार विकेटें भी निकाले हुए हैं। तो बॉलिंग विद बैटिंग दोनों से इनकी परफॉर्मेंस थोड़ी सी बेहतरीन रहेंगी। तो मिडिल ऑर्डर बैटिंग कराते हैं प्लस बॉलिंग भी कराएंगे, तो विकेट्स निकालेंगे तो इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। तो ग्रैंड लीग के ट्रम्प कार्ड रहेंगे। हालांकि स्मॉल लीग में इन्वेस्ट करो तो रिस्क लेना होगा तो ही ट्राई कीजिएगा, वरना आप सब अगर चाहो तो इनको ड्रॉप करके भी जा सकते हो। कुशल तांबे की बात करें तो बैटिंग से फॉर्म की बात करें तो हाईएस्ट पैंतीस का स्कोर, कुछ खास बढ़िया स्कोर नहीं रहा था, फिर भी बॉलिंग से इन्होंने हर एक मुकाबला एक से दो विकेटें निकाल कर दिए हैं। तो चाहो तो आप सब इनको अपने स्मॉल लीग में एज अ प्लेयर रखना, पर आपको याद रखना कि इन दोनों में से किसी एक को ही आपको ट्राई करना है। बाकी अगर आप रिस्क लेना चाहते हो तो दोनों को ही लेकर जा सकते हो। दिनेश की बात करें तो विकेट कीपिंग कराते वक्त हाईएस्ट इन्होंने बारह का, बाईस का स्कोर कराया है। उसके बाद एक सात और दो का दो का स्कोर ग्रैंड लीग एक ठीक ठाक ऑप्शन रहेंगे। वैसे भी मैं स्मॉल लीग में इनको ड्रॉप करके जाएंगे। बैटिंग ऑर्डर ऑलरेडी जो है ना इनका बहुत नीचे है। उसके बाद आपको यहाँ पर राजवंद्रा नजर आएंगे, जो बॉलिंग से अगर हम स्टार्ट्स की बात करें तो हर एक मुकाबला इनका बहुत बेहतरीन गया था। विकेट टेकर्स के तौर पे पहले ही मैचेस एक विकेट, उसके बाद दो विकेट, एक विकेट, तीन विकेटें निकाले हुए हैं। तो विकेट टेकर्स काफ़ी बढ़िया है, ऑलमोस्ट आपको हर एक मैचेस में विकेट्स निकाले हुए हैं। तो एज अ प्लेयर हमारे स्मॉल लीग में रहेंगे। बाकी ग्रैंड लीग वगैरह टारगेट करना तो कैप्टन भी लेकर जा सकते हो। बिकी की बात करें तो बॉलिंग से इन्होंने रिसेंट मुकाबले फाइव विकेट से पहले इन्होंने एक और दो और एक विकेट निकाले हुए हैं। तो विकेट टेकर्स एक और भी शानदार रहेंगे, दोनों ही अपनी टीम की मेन बॉलिंग कराते हैं। तो ऑलमोस्ट स्मॉल लीग में एज अ प्लेयर। और यहाँ से रवि कुमार, ये तीन बॉलर रहेंगे जो टीम के मेन बॉलर है। अगर आप चाहो तो तीनों के साथ जा सकते हो या फिर किसी दो को ट्राई करके जाइएगा। आप देखो जो भी हमारी फाइनल टीम होगी, जिस टीम से मेरी खुद की अपनी इन्वेस्टमेंट होगी, वो टीम आपको अपने TELEGRAM CHANNEL पर अपडेट करेंगे। जो लोग भी नहीं जुड़े हैं डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया हूँ, जैसे ही क्लिक करोगे डायरेक्टली जुड़ जाओगे। तो ज्वाइन जरूर से कर लीजिएगा। ऑस्ट्रेलिया अगर हम बात करें तो ऑस्ट्रेलिया की टीम सबसे पहले कॉम्बेल नजर आएंगे, जो टीम की ओर से ओपनिंग बैटिंग इन्होंने कराई है। पहले ही मुकाबले सैंतालीस, उसके बाद सैंतालीस, चौवन, दस और तेरह का स्कोर कराया है। बैटिंग से जो इनका फॉर्म है वो काफ़ी शानदार है और ऑलमोस्ट आप सब इनको अपने स्मॉल लीग में एज अ प्लेयर रखिएगा। उसके साथ और दोस्तों उसके बाद आपको यहाँ पर टी वैली देखने को मिलेंगे। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो पहले ही मुकाबले खतर, उसके बाद इन्होंने एक से एक का स्कोर किया, छियासी तीन बड़े स्कोर कर चुके हैं। तो टीम की ओर से ओपनिंग बैटिंग कराएंगे। ऑलमोस्ट आप सब अगर आप चाहो तो दोनों को ही अपने स्मॉल लीग में एज अ प्लेयर रखेगा, पर ग्रैंड लीग वगैरह टारगेट करना तो कैप्टन भी लेकर जा सकते हो। उसके बाद मिलर की कुछ खास बढ़िया स्कोर नहीं थी, स्टार्टिंग की एक मुकाबले चौंसठ का स्कोर किए थे, उसके बाद इन्होंने कुछ भी बड़ा स्कोर किया नहीं है। तो ग्रैंड लीग वगैरह में ही रखेंगे। टीम के कैप्टन को ऊपर नजर आएंगे, जो बैटिंग से अगर हम बात करें तो एक एवरेज प्लेयर आएंगे, आपको एवरेज स्कोर करके देंगे, पर बॉलिंग से इन्होंने कुछ खास बढ़िया स्कोर करा नहीं है। टीम के कैप्टन रहेंगे, रिस्क लेना होगा तो अपने स्मॉलिंग में रखिएगा। मेरा सजेशन है कि आप ड्रॉप करके जाओ, पर रिसेंट मैचेस में इन्होंने एक शतक जड़ चुके हैं, तो रिस्क लेना होगा तो ही रखिएगा, वरना आप सब इनको ड्रॉप करके जा सकते हो। बाकी यहाँ से शो का कुछ खास बढ़िया परफॉर्मेंस रहा नहीं है, तो ग्रैंड लीग वगैरह में रखिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर एडर नजर आएंगे, जो बैटिंग से अगर हम फॉर्म की बात करूँ तो हाईएस्ट बहत्तर, उसके बाद सत्ताईस अठारह का स्कोर कर चुके हैं। बॉलिंग विद बैटिंग दोनों ही कराएंगे। रिसेंट मुकाबला इनका थोड़ी सी बेहतरीन गई है, और आप सब अगर आप चाहो तो आप सब अपने स्मॉल लीग में एज प्लेयर इनको रख सकते हो। बाकी विलियमसन की बात करें तो 25, उसके बाद 22 25 का स्कोर कराएं, पर बॉलिंग से इन्होंने तीन विकेट दो विकेट, विकेट टेकर्स बहुत शानदार रहेंगे और आप सब इस बॉलिंग में एज प्लेयर रखिएगा, पर ग्रैंड लीग वगैरह जब भी टारगेट करना तो वहाँ पर आप इन्हें कैप्टन लेकर जा सकते हो। हालांकि इस बॉलिंग में इन्वेस्ट करना तो ऐसा प्लेयर ही लेकर जाएंगे। विकेट कीपिंग सेक्शन से अगर हम यहाँ से सिनल की बात करें तो कुछ इनका भी कुछ खास बड़ा स्कोर रहा नहीं था। हालांकि दोनों ही विकेट कीपर्स में से किसी एक को रख सकते हो। टॉम की बात करें तो बॉलिंग से इन्होंने पहले ही मुकाबले दो विकेट, हर एक मैचेस इन्होंने बहुत ही बेहतरीन विकेट्स निकाले हुए हैं, तो आप सब इनको अपने स्मॉलिंग में एज प्लेयर रखना, पर ग्रैंड लीग वगैरह टारगेट करना तो इनको कैप्टन भी लेकर जा सकते हो। बाकी जैक और यहाँ से निस्बत में से किसी एक को रखिएगा, ये आपको खुद रिस्क लेना होगा। बाकी देखो जो भी हमारी एक विनिंग टीम होगी इसकी अपडेट मैं आपको TELEGRAM CHANNEL पर दूंगा, जो कि वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक है। जो लोग भी नहीं जुड़े हैं जल्दी से ज्वाइन कर लो ताकि आपको हर एक मैचेस के अपडेट मिलता रहेंगे। हालांकि चलते अपने dream11 कॉम्बिनेशन देख लेते हैं। तो गाइस अब यहाँ पर आप थोड़ी ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले हम बात करें जो यहाँ पर इंडिया अंडर 19 के टीम इनके player stats के बारे में, तो आपको सबसे पहले देखो टीम के ओपनर बैट्समैन यानी कि हम इनको अंकुश के प्लेयर रखेंगे। इसके सिवा आपके पास जो बॉलिंग से बैटिंग से दो ऑप्शंस बत्तीस परसेंट और बत्तीस इकतीस परसेंट देखने को मिलेंगे। देखो ऐसे अगर रिस्की ऑप्शंस रहेंगे, रिस्क लेना होगा तो ही रखिएगा, बाकी इन दोनों में से किसी एक को आप सब अपने स्मॉलिंग में रखिएगा। ऑलराउंडर सेक्शन से आपको भावा रहेंगे जो बॉलिंग विद बैटिंग दोनों ही कराएंगे। तांबे को भी एज अ प्लेयर रखेंगे जो बॉलिंग विद बैटिंग दोनों ही करते हैं, पर बॉलिंग से मैं थोड़ी सी रिस्क लूँगा और रवि कुमार के साथ जा रहे हैं। इंडिया अंडर 19 की ओर से मैंने सात प्लेयर रखे हैं जो कि मुझे इस मुकाबले के लिए परफेक्ट लगे हैं। बाकी अगर हम बॉलिंग से बात करें ना तो देखो आपको सौ नज़र आएंगे जो थोड़ी सी इनकी बैटिंग ऑर्डर ऊपर है, अगर आप चाहो तो विकेट कीपिंग सेक्शन से इनको रख सकते हो। बाकी मैं इनको ट्राई कर रहा हूँ जो कि मुझे एक सेफ चॉइस दिखे। इनके सिवा आपके पास कॉम्बेल रहेंगे जो कि इनको अगर आप सब अगर आप चाहो तो स्मॉलिंग में एज प्लेयर रख सकते हो, पर आपको क्रेडिट का दिक्कतें आएंगी, तो इस वजह से मैंने इनको ड्रॉप अभी फ़िलहाल कर रहा हूँ। और शायद मैं लाइनअप और बैटिंग ऑर्डर के बाद चेंजेस करूँ तो मैं इसकी अपडेट आपको TELEGRAM CHANNEL पर देंगे। जो लोग भी नहीं जुड़े हैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक है, हमारे TELEGRAM CHANNEL को जरूर से ज्वाइन कीजिएगा। और यहाँ से सब फील्ड को ट्राई कर रहे हैं जो कि एक बेहतरीन ऑप्शंस रहेंगे आप सभी के लिए। चेंजेस कहाँ पे कर सकते हो, बॉलिंग सेक्शन से मैंने देखो इंडिया अंडर 19 की ओर से थोड़ी सी प्लेयर को रखा हूँ। बाकी आप जो ऑलराउंडर सेक्शन है ना यहाँ पे, यहाँ पर कूपर के अगेंस्ट में किसी या फिर तांबे को ड्रॉप करके किसी बॉलर को अपने स्मॉल लीग में फील्ड के अगेंस्ट में आप यहाँ से पिक कर लीजिएगा, जो कि टॉम एक थोड़ी सी कंसिस्टेंसी बॉलर रहेंगे, तो अगर आप चाहो तो इनके साथ जा सकते हो और इनको ट्राई कर लीजिएगा, जो कि ये कॉम्बिनेशन आपको बहुत ही अच्छे विनिंग कराने में हेल्प करेंगी। तो अभी मेरे कॉम्बिनेशन में जो भी चेंजेस होंगे एच सिंह को चाहो तो यहाँ से अगर आप रखना तो ऑलमोस्ट आप सब अपने स्मॉलिंग में ऐसा प्लेयर रख सकते हो, या फिर मिलर को, इन दोनों में से किसी एक को रखिएगा। हम थोड़ी सी सेफली जाएंगे तो इनके साथ जा रहे हैं, एच के साथ जा रहे हैं, तो सेम टीम के साथ इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। जो भी एक विनिंग टीम अपडेट होगी इसकी फाइनल टीम आपको TELEGRAM CHANNEL पर देंगे, जो कि इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा। जो लोग भी अभी तक हमारे TELEGRAM CHANNEL को नहीं ज्वाइन किए जल्दी से ज्वाइन कर लो ताकि आपको हर एक मैचेस के अपडेट मिलता रहेंगे। मेरी वाइस कप्तान एक सेफ चॉइस रहेंगे, तो सेम टीम के साथ जा रहे हैं। बाकी जो भी एक फाइनल टीम होगी इसके अपडेट आपको TELEGRAM CHANNEL पर देंगे, जो इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा। जो लोग भी नहीं जुड़े जल्दी से ज्वाइन कर लो ताकि आपको हर एक मैचेस के अपडेट मिलता रहेगा। बाकी मिलते अगले वीडियोस में किसी नेक्स्ट मैचेस की प्रेडिक्शन के साथ।